अस्सलाम वालेकुम and welcome back to my channel. जो मैंने पिछली वीडियो अपनी अपलोड की थी स्ट्रोलर के बारे में, Abc Design के बारे में जिसमें मैंने बात की थी, वो था पार्ट वन। अब ये उसी वीडियो का एक पार्ट टू है जिसमें कुछ बातें मैं आपको बताऊंगी और अल्टरनेटिव ब्रांड्स बताऊंगी और साथ ही बताऊंगी कि एयरपोर्ट पे जो एक्सपीरियंस रहा है मेरा। मैंने दो दफ़ा अपनी बेबी के साथ ट्रैवल किया, एक दफ़ा विद हस्बैंड एंड एक दफ़ा विदाउट हस्बैंड, तो उसका एक्सपीरियंस शेयर करूँगी। वीडियो आपने स्किप बिल्कुल भी नहीं करनी और अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए because it will mean a lot to me. Last video में मैंने आपको बताया था कि Abc Design जगह बहुत लेती है गाड़ी में। अगर आप ये अपनी डिक्की में रखते हैं तो ऑफ कोर्स आप लगेज नहीं रख सकते, लेकिन छोटे छोटे शॉपर एडजस्ट हो जाएंगे। लेकिन एक बात मैं आपको बता दूं, अगर आपके माइंड में है कि आपने बहुत ट्रैवलिंग करनी है अपने बेबी के साथ और आपको सीढ़ियों की कोई मशक्क़त नहीं करनी, तो आप ABC ही बाय कीजिए, क्योंकि ये हर तरह के रफ़ टेरेन स्पेशली के बहुत अच्छी रहती है, स्मूथ इसकी राइड है। और आप सेकंड हैंड ईबे, क्लाइन एंड साइगन और विंटेड, ये दो ऐप्स हैं, इन पे आप देखिए आपको मिल जाएंगे अच्छी कंडीशन में, अगर आप बहुत ज़्यादा पैसे नहीं खर्चना चाहते तो। इसके अलावा अगर आप अंडर बजट रहना चाहते हैं ना, उसमें आपको मैं ये ब्रांड्स रिकमेंड कर रही हूँ। नंबर वन जॉय, जोआ, जो भी इसकी प्रोनाउंसिएशन है, जो भी आप कह लें, दोनों स्क्रीनशॉट्स मैंने डाली हैं, ये कॉम्बिनेशन स्ट्रोलर की हैं। Number two is Maxi Cosi. इन सब के लिंक्स मैं डिस्क्रिप्शन में डाल रही हूँ। ये बेबी मार्केट एक ऑनलाइन वेबसाइट है, लेकिन ये ऑथेंटिक है हंड्रेड परसेंट। और ये सब रिकमेंडेशंस ये बेस्ट सेलर्स में भी शामिल हैं और इनकी ऊपर रेटिंग भी बहुत अच्छी दी हुई है। आप बेशक इनकी रिव्यूज़ खुद पढ़ लीजिएगा। कि नंबर थ्री है हमारे पास Kinderkraft। ये आपको अंडर बजट मिल जाएगी, लेकिन अगर आपने अंडर बजट जाना ही है ना, तो मैं आपको पर्सनली ये रिकमेंड करूँगी, या तो आप जॉय बाय करें या फिर आप Abc Design की Aversa 4 बाय कीजिए, क्योंकि Abc Design मजबूत बहुत है, आपको लॉन्ग टर्म काम आएगी। और मेरे पास Salsa Air 4 Abc Design की एक मतलब एक इसकी सीरीज़ है ना, वो है, तो इसकी कई सारी सीरीज़ हैं, वाइपर है, टर्बो है, अवर्सा है, और हर सीरीज़ की अपनी प्राइस है। तो Abc Design अगर आप देख लें शॉप पे जाके उसका वेट वगैरह हर चीज़, जो मिस्टेक हमने की, जैसे नहीं हमने देखा कि हम लोग ऊपर कैसे लेके जाएंगे और ये सब चीज़ें, अगर वो आप सॉर्ट आउट कर सकते हैं तो ऑफ कोर्स आप Abc Design ही बाय कीजिए। अदरवाइज़ जॉय या जुआ जो भी कह लें, वो सेकंड रिकमेंडेशन है। नंबर थ्री पे मैं आपको Maxi Cosi और नंबर फोर पे मैं आपको Kinderkraft ने रिकमेंड किया है। और एक टिप मैं आपको बता दूं, अगर आप इस किस्म के कॉम्बिनेशन स्ट्रॉलर बाय करते हैं जिसमें बेबी कार सीट इंक्लूड नहीं है, तो आप अडॉप्टर्स सेपरेट बाय करके आ, उस पर लिखा होता है यूनिवर्सल अडॉप्टर्स होते हैं, वो वो अटैच करें अपनी स्ट्रोलर के साथ और ऊपर फिर ये बेबी सीट एडजस्ट हो जाती है। इसके दो फ़ायदे होते हैं, एक तो ये जब आप ग्रोसरी करने जाते हैं तो जो लिडल अल्डी की जो अपनी होती है ना वारन कॉब उसको क्या बोलते हैं, जो शॉपिंग कार्ट होती है, उस पर जब आप बेबी शाले या बेबी कार सीट ऊपर रखते हैं ना, क्योंकि न्यू बॉर्न बेबी को आपको इसी तरीके से लेके जाना पड़ता है, तो वो इतना वाइब्रेट करता है कि मतलब हमें तो डर ही लगा रहता था कि इतना इसका आ, सर हिल रहा है और वाइब्रेशंस अच्छी नहीं होती छोटे बेबी के लिए। तो फिर हम लोगों ने इसलिए अडॉप्टर्स बाय किए थे और हम कंफर्टेबली फिर अपना ग्रॉसरी कर लेते थे। दूसरा उसका बहुत बड़ा बेनिफिट ये था कि हमारी गाड़ी में फिर हमें अपनी जो पुश चेयर होती है, स्पोर्ट सीट होती है, वो नहीं रखनी पड़ती थी, बस सिर्फ नीचे स्ट्रॉलर रखी और ऊपर हम लोग अटैच कर लेते थे बेबी कार सीट। तो ग्रोसरी का सामान वगैरह भी फिर गाड़ी में आराम से आ जाता था। तो एक तरह से ये एक स्पेस सेविंग सोल्यूशन भी रहा था कुछ मंथ्स के लिए हमारा। चलें वीडियो के सेकंड टॉपिक पे बात करते हैं, वो है ट्रैवल एक्सपीरियंस। जब हमारी बेटी थी फाइव एंड हाफ मंथ्स की तो हम लोगों ने फ़र्स्ट टाइम ट्रैवल किया था पाकिस्तान qatar airlines के थ्रू। उससे पहले हम लोग टर्किश से हमेशा फ़्लाई करते थे। टर्किश से क्योंकि फ़्लाई करते थे इसलिए हमें अंदाज़ा था कि नहीं विद बेबी मुश्किल होगा हमें टर्किश के साथ, क्योंकि एयरपोर्ट पे हम लोगों ने ऑब्ज़र्व किया था कि एक तो बगी नहीं होती थी वहाँ पे कोई जिसमें आप अपने बच्चे को थोड़ी देर के लिए डाल सके, और बहुत थोड़ी सी उनकी होती थी क्वांटिटी, वो थोड़ी सी उसी टाइम लोग यूज़ कर रहे होते थे। दूसरा वहाँ पे मुझे एरोप्लेन में उसके बेसिनेट को भी कोई नज़र नहीं आई, माओ ने बच्चे ऐसे ही उठाए हुए होते थे। तो फिर इसीलिए हम लोगों ने कतर ही चूज़ किया था, क्योंकि कतर के बारे में हम लोगों ने बहुत सुना था कि यार ये बहुत आ, इनके साथ अच्छा एक्सपीरियंस होता है, ख़ासकर जो कतर का एयरपोर्ट है। फिर जब हम लोगों ने ख़ुद ट्रैवल किया तो हम लोगों ने एक्सपीरियंस भी यही किया था। जो न्यू बॉर्न बेबीज़ होते हैं वो तो Baby Carrier में इजीली एडजस्ट हो जाते हैं, क्योंकि वो गोद में ही ज़ाहिर रहते हैं, आपको उनको गोद में ही उठाना पड़ता है। तो उसके लिए आपको वैसे भी छोट इतना छोटा बेबी तो सीट वाली पुश चेयर पे वैसे भी नहीं बैठ सकता, तो कैबिन स्ट्रोलर वगैरह देखने की आपको ज़रूरत नहीं है, Baby Carrier में ही आपने बच्चा उठाना होता है। नॉर्मली भी आपने बच्चे को वैसे ही उठाना होता है इस फेज़ में। तो हम लोगों ने भी यही वाला Baby Carrier अमेज़ोन से बाय किया था और thirty to thirty five euros के दरमियान जो आपको इजीली मिल जाएगा और ये बहुत अच्छा सिक्योर है और इजीली आप बच्चा अपना मैनेज कर लेते हैं। आपके हाथ फ्री होते हैं, आप चेक इन में आपको आसानी हो जाती है, आपको वॉक करने में आसानी हो जाती है, आप आ, बहुत इजीली मैनेज कर लेते हैं बेबी अपना। और कतर एयरपोर्ट पे आपको चेंजिंग रूम जगह जगह मिलेंगे, हर बाथरूम के साथ आपको एक चेंजिंग रूम वहाँ पे मिलेगा। ठीक है, ये Baby Carrier जो है अप टू एलेवन के जी का जो बेबी होता है वो इसमें एडजस्ट हो सकता है, लेकिन क्योंकि इतना भारी बच्चा तो वैसे ही नहीं होता, जो छोटे न्यू बॉर्न बेबीज़ होते हैं उनका मैक्सिमम कितना एक वेट होता है तो इजीली हैंडल हो जाता है, कोई आपकी कमर वगैरह नहीं, बल्कि आप अगर उसको एक हाथ से वैसे उठाएंगे तो आपको ज़्यादा तकलीफ़ होगी, इसमें आपको इतने दर्द नहीं होंगे। सेकंड पॉइंट हमारा ये था कि जो बेबी जिस पैसेंजर के साथ ट्रैवल कर रहा है, हमें ये था कि पता नहीं वो बेसिनेट बुक करेंगे तो ज़्यादा पैसे ना पे करने पड़े, ऐसा कुछ नहीं था।
क्योंकि वो थो, थोड़े सा टेन के जी तो वेट मिलता है ना लगेज का बेबी को वैसे ही थोड़े से ही फालतू पैसे होते हैं और उन्हीं पैसों में आपकी बेसिनेट बुक हो जाती है। बस आप ये करें कि आप एंड टाइम पे बुक मत कीजिए। अगर आप पाकिस्तान ट्रैवल कर रहे हैं तो कोशिश करें कि डेढ़ से दो महीने पहले एटलीस्ट आपने अपनी बुक कर लें। सीट अदरवाइज़ बेबी बेसिनेट वाली सीट्स बहुत जल्दी बुक हो जाती है क्योंकि वो सबसे फ्रंट जो एक्स्ट्रा लेग रूम वाली चेयर होती है ना, वो होती है। तो ज़रूरी नहीं है कि उसमें कोई बच्चा ही हो, अक्सर जो बूढ़े लोग होते हैं वो भी वो सीट बुक कर लेते हैं ताकि वो ईज़िली कंफर्टेबली ट्रैवल कर सकें। तो फ़र्स्ट टाइम तो हम लोगों ने इस तरह कर लिया था, मैं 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 और मेरी बेटी का वही बेसिनेट बुक हो गया था और मेरे हस्बैंड ने अपनी सीट के पैसे दिए थे ताकि वो हमारे साथ बैठ सकें। तो एक ही फिर बंदे का हम लोगों ने एक्स्ट्रा पे किया था। सबसे अहम चीज़ जो मुझे अपने दोनों ट्रैवल में काम आई थी वो था ये नर्सिंग एप्रन। अगर तो आपकी अपनी कोई आ रहा है फैमिली से आपके पास रहने के लिए जो अभी जिनके यहाँ बेबी होने वाला है, तो वो इस तरह का स्टिच करवा लें वहाँ से। अगर अदरवाइज़ आप शीन से ऑर्डर कर लीजिए एक नर्सिंग एप्रन। एक और कन्फ्यूज़न तो देखने में और सुनने में मिलती है वो है कि आप बेबी फूड क्योंकि लिक्विड होता है तो वो आप कितना कैरी कर सकते हैं। तो हाँ, हंड्रेड अप टू हंड्रेड मिलीलीटर वाला आप अपनी जो पर्सनल आइटम्स होते हैं जिसमें क्रीम, हैंड लोशन या परफ्यूम वगैरह ये चीज़ें होती हैं, हाँ वो आपको एक लीटर बैग के अंदर एक पर चीज़ आपकी हंड्रेड मिलीलीटर होनी चाहिए, उसकी लिमिट है। अदरवाइज़ बेबी फूड की कोई लिमिट नहीं है। आप जितना चाहे मर्ज़ी आप प्यूरीस और अपना जो मिल्क है और जो पानी है आपको मिल्क के लिए ज़रूरत है वो अपना कैरी कर सकते हैं आप। अच्छा जी, न्यू बॉर्न बेबी तो Baby Carrier में आपने इजीली कैरी कर लिया। अब अगर थोड़ा सा बच्चा आपका बड़ा हो गया और आपने ट्रैवल करना है और वो चलता भी है तो फिर सबसे बड़ी आपको प्रॉब्लम ये आती है कि आप कैबिन स्ट्रोलर अब कहाँ से लेके, इवन अगर आप कैबिन स्ट्रोलर बाय कर भी लेते हैं ना, बूगा बू या बेबीज एंड या जो, तो वो बस एयरपोर्ट ट्रैवल के लिए है। आम नॉर्मल रूटीन में ट्रैवल जब आप इधर जर्मनी में रहने के लिए आपको वो स्ट्रोलर इतनी फ़ायदा नहीं उसका नज़र आएगा आपको, क्योंकि वो बहुत उसकी उसके टायर इतने ऑफ कोर्स स्ट्रॉन्ग नहीं होंगे। बस वो महंगी इसीलिए है क्योंकि वो कैबिन स्ट्रोलर है, एक छोटे से साइज़ में वो आप पैक कर सकते हैं और कैबिन के ऊपर रख सकते हैं। फिर मैंने मेरी बेटी डेढ़ साल की थी जब मैंने सेकंड टाइम पाकिस्तान ट्रैवल किया था कतर से ही। हॉक एक ब्रांड है, वो अमेज़ोन पे मुझे ये फोर्टी यूरोज़ की ट्रैवल बगी मिल गई थी। ये इजीली बंद तो हो जाती थी लेकिन ऑफ कोर्स, और मुझे यही था कि चलो गेट तक मैं इसको ले जाऊंगी, फिर गेट पे बुक हो जाएगी मेरी। म्यूनिख से मैंने ट्रैवल किया था, म्यूनिख से दोहा और दोहा से इस्लामाबाद। पर हुआ ये था जब हम चेक इन के लिए गए थे, अपना लगेज वगैरह बुक कराया था, तो उन्होंने वहीं पे ये स्ट्रोलर मेरी बुक कर ली थी। और फिर चेक इन के बाद जब मैं सिक्योरिटी से गुजरी थी मेरे हस्बैंड तो फिर वापस चले गए थे, वहाँ से मैंने अपनी बेटी अकेले हैंडल की थी।
तो आ, हो तो गया था मैनेज ऑफ कोर्स, लेकिन मैंने इतनी ओवर थिंकिंग नहीं की हुई थी। ओवर थिंकिंग का एक फ़ायदा ये होता है, मेरे माइंड में तो यही था ना कि भाई मैं तो गेट तक साथ होगी मेरे ये, लेकिन ओवर थिंकिंग नहीं की हुई थी तो बस नुकसान हो गया। फिर मुझे एकदम चीज़ें हैंडल करना पड़ी <laughs> लेकिन मैंने कर ही लिया था मैनेज। फिर ये मुझे मिली थी इस्लामाबाद में, वो भी जब हम लोग, आपको पता है, पता नहीं इस्लामाबाद के जब हम लोग फ़र्स्ट टाइम जब हम गए थे ना पाकिस्तान अपनी बेटी के साथ, तो हम लोग पासपोर्ट कंट्रोल पे तकरीबन एक घंटा खड़े रहे थे।
और।
और मुझे यही डर था कि अब ये एक घंटा मैं कैसे खड़ी होंगी अपनी बेटी को पकड़ के। मेरे पास इसका बेबी बैग भी था और एक बैग पैक था और साथ मेरी बेटी थी, ये तीन चीज़ें थी मेरे पास। लेकिन खैर अल्लाह का शुक्र है कि मैं शुरू में ही निकल आई थी तो रश नहीं बना, तो मैं जल्दी से पासपोर्ट कंट्रोल में निकल आई थी। लेकिन जब मैं लगेज पे, बैगेज क्लेम पे खड़ी हुई थी, इतना मुझे टाइम लग गया उधर खड़े हो, मुझे ये भी समझ नहीं आ रही थी कि पता नहीं वो कहाँ आएगी, ये ट्रैवल बगी मेरी किधर आएगी। फिर मैंने वहाँ एक बंदे से पूछा, अंकल थे, उन्होंने मुझे बताया आप उधर जाएँ। उधर मैं कोने पे गई, उधर आई हुई थी, चलो शुक्र है मैंने अपनी बेटी को तो उसमें डाल दिया। लेकिन मेरी मेरी बेटी वो ये थोड़ा रो रही थी, ज़ाहिर है थकी हुई थी, नींद भी इसकी डिस्टर्ब थी, वो सब चीज़ें थी। और मेरा सामान कोई अता पता नहीं था किधर है किधर नहीं है, बहुत देर हो चुकी थी, मुझे पौना घंटा हो चुका था। तो फिर सबसे आखिर में जो है मुझे लगता है जर्मनी वालों का सामान <laughs> आया था, तो फिर हम लोग वहाँ से मैंने एक कूली बुक किया, तो वो मुझे फिर मेरी आ, मेरी बेटी की दादो और ताया अबू आए हुए थे लेने, तो बस फिर वो इजीली सब मैनेज हो गया था। बहरहाल जाते वक्त मुझे इस ट्रैवल बगी का कोई फ़ायदा नहीं हुआ, कहने का मकसद जी पूरी बात ये है। फिर जब मैं और मैं पाकिस्तान दो महीने रही थी, दो महीनों में हाँ जब भी मैं शॉपिंग वगैरह के लिए गई थी और एक शादी मैंने अटेंड की थी, तो वाकई ये बहुत काम आई थी। मेरी बेटी को मैं इसमें डाल देती थी तो सुकून माहौल थोड़ा सा हो गया था, आराम से इसमें सोई रही थी। और आ, सही forty euros were well spent you know. फिर जब मैं वापस आ रही थी ना, तो फिर ये हुआ था मेरे साथ एयरपोर्ट पे कि मेरे माइंड में, क्योंकि हमेशा हम इसी तरह करते हैं, एक हैंड कैरी हम लोग बुक करा लेते हैं और हो जाता है, लेकिन बस वो आ, कुछ किस्मत में चीज़ें डिफरेंट लिखी होती हैं। तो बहरहाल मैंने वापसी पे ओवर थिंकिंग वैसे ही बहुत ज़्यादा की हुई थी। <laughs> ओवर थिंकिंग ज़्यादा करने का ये फ़ायदा होता है कि जब आप प्रेशर के अंडर आ जाते हैं ना और आपको नहीं समझ आ रही होती चीज़ें कैसे हैंडल करनी है, तो आपने ओवर थिंकिंग पहले से की हुई होती है तो आप आराम से वो चीज़ें खुद ही हैंडल कर लेते हैं। तो जो आप लोग ओवर थिंकिंग करते हैं ना ट्रैवल से पहले, बहुत अच्छा <laughs> करते हैं कि क्या करें। तो मेरा उन्होंने हैंड हैंड वो नहीं बुक किया, उन्होंने उसको क्या कहते हैं, हैंड कैरी नहीं बुक किया। मेरे साथ हैंड कैरी भी था, मेरे साथ मेरी बेटी थी, मेरे साथ मेरा बैग पैक था, उसका जो बेबी बैग होता है वो था। खैर गेट तक वो मैं स्ट्रोलर एटलीस्ट मेरे साथ थी, उन्होंने नहीं बुक की थी पहले। गेट तक मैं थोड़ा सा मुझे सुकून आ गया था। मैंने स्ट्रोलर में हर चीज़ डाली और बेटी को मैंने हाथ में उठा लिया। अल्लाह अल्लाह करके हम लोगों ने ये सफ़र कर ही लिया था। फिर मुझे म्यूनिख में वो आके वापस मिली स्ट्रोलर, दोहा में मुझे नहीं मिली थी और ना मिलेगी। और एक इवन मेरे साथ एक पैसेंजर था, उस आ, उसके पास कैबिन अप्रूव्ड ही थी और वो लोग उस पर भी मसला कर रहे थे कि नहीं ये नहीं लेके जा सकते, हमारे पास जगह नहीं है और ये वो। बहरहाल वो उसने कुछ शोर शराबा काफ़ी उसने किया दोहा पे, तो हो ही गया था आई थिंक उसका फिर मैनेज। तो इसलिए। और फिर जो थोड़े से और बड़े बच्चे होते हैं, जैसे मेरी बेटी दो साल की हो गई है, तो उसके लिए ये चीज़ परफेक्ट रहती है। इतनी एज के बच्चों को तो वैसे ही शौक़ होता है इस तरह के झूले लेने का, तो ये आप फिर कैबिन स्ट्रोलर में इन्वेस्ट करने की आपको ज़रूरत नहीं है, हो जाता है मैनेज। इन्फेंट बच्चा Baby Carrier में थोड़ा सा बड़ा बच्चा अगर आपके पास नहीं भी है ना स्ट्रोलर, तो दोहा एयरपोर्ट पे उनकी अपने लगेज कार्ट होते हैं जो बहुत अच्छे होते हैं, उसमें आप अपना बच्चा भी ईज़िली डाल सकते हैं और उसके अंदर आप अपना सामान भी डाल सकते हैं। जो ही आप अपना जब दोहा पे लैंड करते हैं ना, तो आप चाहे टनल के थ्रू एयरपोर्ट पे जाएं या आप बस के थ्रू जाएं, जो ही आप आते हैं ना एयरपोर्ट के अंदर एंटर होते हैं, आपको सामने पड़ी हुई नज़र आएंगी। अगर नहीं भी नज़र आ रही हुई ना, तो इतना ज़्यादा स्टाफ है ना दोहा पे कि आपको एक तो आप आपको देसी बहुत मिलेंगे वहाँ पे, क्या इंडियंस तो क्या पाकिस्तानी, मुझे तो बहुत ज़्यादा नज़र आते हैं। और तीसरे अफ्रीकन्स, आप उनमें से किसी से भी पूछ लें आपको बता देंगे कि वो मुंह के आगे पड़ी हुई है। Qatar Airlines की जो लास्ट अच्छी बात है वो कैबिन क्रू है। इतना इनका कोऑपरेटिव कैबिन क्रू है कि अगर आप बेबी के साथ ट्रैवल कर रहे हैं तो आपको बेबी से रिलेटेड कोई भी क्यूरी है आप इनको कह सकते हैं। आपको अगर पानी गर्म चाहिए या आपको वार्म मिल्क चाहिए आप इनको बोल दीजिए। इवन बेबी फूड भी अवेलेबल होता है। और जो बेबी सीट बेल्ट होती है वो आपने कैसे लगानी है वो सारा आपको गाइड कर देंगे। इस वीडियो का जो थर्ड टॉपिक है वो है टिप्स एंड ट्रिक्स। उसमें सबसे पहले मैं आपको ये बता दूं कि वैक्यूम बैग्स में आप अपना जो कपड़े हैं ज़्यादातर वो लाजमी रख लीजिएगा, इससे आपकी बहुत ज़्यादा स्पेस सेव हो जाती है और बिल्कुल कपड़े नहीं आपके ख़राब होंगे। हाँ, अगर आप दो तीन महीने वैक्यूम बैग में रखने का इरादा रखते हैं तो उस पर पड़ सकती हैं सिलवटें, लेकिन आपने एक मैक्सिमम चौबीस घंटों के अंदर आप जर्मनी पहुंच जाते हैं तो कोई ऐसा मसला नहीं है। आप वैक्यूम कीजिए, आप आसानी से आप ट्रैवल करिए। सेकंड टिप मैं आपको ये दूंगी कि जब आप कतर ऐप डाउनलोड करते हैं अपनी, हम लोग हमेशा ख़ुद ही बाय करते हैं अपनी टिकट कतर की वेबसाइट से डायरेक्ट, कभी भी हम लोगों ने थर्ड पार्टी के थ्रू बाय नहीं की। तो जब हम ऐप डाउनलोड करते हैं ना उसकी, और उसके माइल्स जब हमारे ऐड हो जाते हैं, क्योंकि आपका उस पर अकाउंट होता है तो ऑफ कोर्स अपडेट हो जाता है जितना आप ट्रैवल करते हैं। जब आप पाकिस्तान से वापस आ रहे होते हैं ना, फिर आप अपने माइल्स ऐड कीजिए जब आपने एक न्यू लगेज परचेज़ करना है। तो फाइव के जी का तो मुझे याद है कोई पैसे नहीं होते क्योंकि वो उतने माइल्स के पॉइंट्स माइनस हो जाते हैं, तो आपको फाइव के जी एक्स्ट्रा लगेज हो जाता है। और अगर आपने थोड़ा और ज़्यादा बाय करना है तो एयरपोर्ट पे चेक इन के दौरान दो हज़ार रुपये पर केजी होता है तो वो आप दे सकते हैं, लेकिन पाँच के जी आप इस तरीके से ले सकते हैं। तीसरी जो सबसे ज़रूरी ट्रिक है, जो आप अपने न्यू बॉर्न बेबीज़ के साथ ट्रैवल कर रहे हैं, उसको आपने या तो पैसिफायर अगर वो लेता है तो वेल एंड गुड, अदरवाइज़ आपने during take off and land आपने उसको नर्सिंग लाजमी करनी है। चाहे उसको बॉटल फीड करा दें या अपना फीड करा दें या पैसिफायर दे दें, बस उसका सकिंग करते रहना चाहिए कि उसको ईयर फ्लक्चुएशंस ना हो, जिसे कहते हैं कान का दर्द, जिसे पंजाबी में कहते हैं चप्पे चढ़ जाना। और अगर थोड़ा सा बड़ा बच्चा है तो आप उसको कुछ भी खाने के लिए दे दें ताकि उसका मुंह चलता रहे। मैं तो जो है ख़ुद वो प्रिटेंड करती हूँ फ़ेक यॉर्निंग, तो मुझे नहीं होता मसला। कोई छोटा सा हैंडी टॉय आपने रख लेना है, लेकिन वो नया होना चाहिए ताकि वो एक्सप्लोर करे, और स्टिकर बुक बहुत हेल्पफुल रहती है। कुछ ना कुछ बिज़ी रहते हैं वो इसमें, अगर वो जाग रहे हैं, सोए नहीं हैं। और ये एक पैकिंग हैक मैं आपको बता रही हूँ, अगर जो नाजुक चीज़ें हैं वो आपको समझ नहीं आ रही कैसे पैक करें कि वो टूटे भी नहीं आपस में, तो इस तरह का आपने एक डायपर ले लेना है, डायपर के अंदर इसको ऐसे पैक कर देना है और फिर उसको बंद कर देना है, जैसे आप बेबी को बनाते हैं। थ्रू आउट आपके जर्नी में आपकी चीज़ सेफ़ रहेगी लगेज में इंशाअल्लाह। अच्छा, मोलफिक्स तो सब रिकमेंड करते ही हैं, लेकिन मुझे इतने कोई ख़ास पसंद नहीं आए थे, तो मॉम से मैंने यूज़ किया। मॉम से बहुत अच्छा है। जो B D M baby love use करते हैं ना, उनको मॉम से ही अच्छा मिलेगा और अच्छा लगेगा वहाँ पे। और मॉम से के जो वाइप्स हैं वो हैं भी नॉन अल्कोहलिक और परफ्यूम फ्री वाइप्स हैं, तो ये मॉम से तो बेस्ट है भाई। और सबसे आखिरी और मोस्ट इम्पोर्टेंट टिप ये है कि आज हो, हो सकता है आपका बच्चा ना सोए पूरे उसमें ट्रैवल में, परेशान बिल्कुल भी नहीं होना। और अगर आपका बच्चा रो रहा है तो फिर तो बिल्कुल ही परेशान नहीं होना, क्योंकि 80% ऑफ द टाइम्स वो लोग आपको देख रहे होते हैं, बच्चा जब रो रहा होता है तो उनके दिल में सिंपैथी होती है, वो शायद अपना टाइम याद कर रहे होते हैं। ट्वेंटी परसेंट ही ऐसे होते हैं जो सोच रहे होते हैं कि ये कैसी माँ है, बच्चा चुप नहीं करा रही। तो ये तो आपने बिल्कुल परेशान नहीं होना, बॉदर करना ही नहीं है कि आपका बच्चा रो रहा है। आपके बच्चा समटाइम्स ये होता है कि वो खुश हो रहा होता है, उसके लिए नया माहौल होता है, वो एक्सप्लोर कर रहा होता है, तो वो इसलिए भी नहीं सोता। कभी कभी ये रीज़न हो जाती है कि बच्चा बहुत ओवर टायर्ड हो जाता है तो वो फिर भी नहीं सोता, लेकिन अगर सो जाए तो वेल एंड गुड, लेकिन अगर ना सोए तो प्लीज़ परेशान नहीं होना, सब कुछ अल्लाह पे छोड़ना है, सदका दे के आपने सफ़र शुरू करना है। और मैं, मैं भी जब ये चीज़ें से गुजर रही थी ना, तो मेरा भी दिल करता था कि मुझे इसी तरह लंबी लंबी डिटेल्स बताया कि एक्चुअल में होना क्या है। इसलिए मैंने जो है आपको सही अच्छे से एक्सप्लेन किया, डिटेल बताई है, ताकि आप लोग मेंटली प्रिपेयर रहें हर तरह के चैलेंज का सामना करने के लिए। उम्मीद करती हूँ आपको ये मेरी वीडियो अच्छी लगी होगी, और मुझे आपने कमेंट्स लाजमी करना है, आपने सब्सक्राइब करना है, आपने लाइक करना है। ओके बाय, चाओ।